8 June 1999, जी हाँ, मैनचेस्टर का ओल्ड ट्रैफर्ड मैदान जहां World Cup का मुकाबला खेला गया और वो भी भारत और Pakistan के बीच में, और उस वक्त रोमांच जो है अपने पूरे शबाब पर था। ऐसे समय में भारतीय कप्तान Mohammad Azharuddin ने टॉस जीता, पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और टॉस जीतने के बाद भारतीय टीम जो है उतना बड़ा स्कोर नहीं बना पाई जिसकी की उम्मीद थी। 227 रन बनाए 6 विकेट के नुकसान पर निर्धारित 50 ओवर में, और उसमें Sachin Tendulkar जो हैं सलामी बल्लेबाज जिन्होंने 45 रन की पारी खेली, सबसे बड़ी पारी भारतीय टीम की वो साबित हुई। उसके अलावा Sadagopan Ramesh उनके साथ पारी की शुरुआत करने आए, ज़्यादा बड़ी पारी नहीं खेल पाए, 20 रन बनाए उन्होंने। उसके बाद Rahul Dravid ने इकसठ रन की पारी खेली, सचिन से ज़्यादा बड़ी पारी खेली उन्होंने। और उसके बाद जडेजा जल्दी आउट हो गए। ये मैं बात कर रहा हूँ रविंद्र जडेजा की नहीं कर रहा, अजय जडेजा की बात कर रहा हूँ मैं। और उसके अलावा Mohammad Azharuddin ने उनसठ रन की पारी खेली, कप्तान की पारी, जिससे भारतीय टीम किसी तरह 227 के स्कोर तक पहुंचने में कामयाब हो गई। इसके जवाब में जब आ, अगर बात करें गेंदबाजी की तो वसीम अकरम ने और अजहर महमूद ने दो-दो विकेट चटकाए इस पारी में। और जब Pakistan की बल्लेबाजी आई तो Pakistan की पारी में Venktesh Prasad जो हैं भारतीय गेंदबाज खौफ का पर्याय साबित हुए। उनके साथ में Javagal Srinath ने उनका भरपूर साथ दिया। दोनों ने एक तरह से तहस नहस कर दिया Pakistan की बल्लेबाजी को। जी हाँ, Saeed Anwar, आ, Salim Malik, Inzamam हक, मोइन खान और वसीम अकरम, इन पांचों खिलाड़ियों को आउट किया Venktesh Prasad ने। और Prasad वैसे भी आमतौर पर तो बड़े ढीले ढाले बॉलर माने जाते थे, लेकिन जब भी Pakistan के खिलाफ मैच होता था तो उनका जो खेल का जो स्तर है अचानक सातवें आसमान पर पहुंच जाता था। ऐसे ही कोलकाता में भी किया, कई मौक़ों पर उन्होंने किया था, खासकर Pakistan के खिलाफ। और वहीं देखें तो अगर इस पारी में Inzamam हक ने 40 प्लस की पारी खेली थी, बेहतरीन पारी थी। और Javagal Srinath जो है उन्होंने शाहिद अफरीदी को आउट किया शुरुआती ओवरों में, उसके बाद उन्होंने Ejaz Ahmed को आउट किया, अब्दुल रज्जाक को आउट किया। तो इस तरह से तीन विकेट चटकाए श्रीनाथ ने और पांच विकेट चटकाए जवागल Venktesh Prasad ने। तो इस तरह से Saeed Anwar और एजाज के कैच जो हैं स्लिप में Mohammad Azharuddin ने बहुत ही बखूबी लपके। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैच में कितना जज्बा था, जीतने की कितनी जिजीविषा थी, जिसे भारतीय गेंदबाजों ने साकार कर दिखाया। और मैच जो है बिल्कुल भारत के पक्ष में रहा, और ऐसा पक्ष में रहा कि उसके बाद भी और उससे पहले भी भारत World Cup में Pakistan से कभी नहीं हारा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।